स्वागत आप सभी का आपके अपने चनल गुमंत इस्टूट पर हज का ये वीडियो बीएस्सी फ़र समेश्टर मैतमेटिक्स का है मैतमेटिक्स में हमारा नया कोर्स हमने श्टार्ट किया था काफी स्टुबेंट बोल वहें किस किताब से आप करा रहे हैं तो इस समय मेरे प प्रिगती एडिशन की बुक है तो दौनों मेंसे जहां से मेरे को अच्छे सवाल अच्छी थियोरी मिलती है वह में कराता हूं तो आप दौनों की किताब खरीच सकते हूं ठीक है और मेरा सजेशन भी मैं आपको एक पर्टिकुलर वीडियो में आपको बताई दूँगा कि अब फिलाल आज के टॉपिक पर आते हैं आज का टॉपिक है आपका काइंस ऑफ डिसकंटुनिटी अब तक आपने क्या सीखा कि हमने किसी भी फंक्सन की लिमिट निकाली देखिएगा मैं आपको उताता हूं अब तक आपने क्या चीशी सीखी थी यानि कि हमारे पास पर निकाल रहा हूं एक्सन की वैलू निकली यह तीनों वैलू जब बराबर आती हैं तो हम कहेंगे कि पंसन आपका सब्सक्राइब यह तीनों की तीनों की तीनों वैलू बराबर नहीं है तो आपका फंक्सन डिसकंटूनिटी कहला आएगा यानि discontinuous कहलाएगा और इस प्रिकार की जो continuity है वो discontinuity कहलाएगी बास समझ में आ गई कि यदि हमारा किसी भी function के लिए यदि मैं x tends to apple limit निकाल रहा हूँ तो ये तीनों value आपस में बरावर ना आए तो वो function आपका discontinuous कहलाएगा अब discontinuous के प्रिकार मैंने आपको बताया है जैसे माल लीजिए कि suppose that कि LHL और RHL बरावर नहीं आए तो कुछ अलग discontinuity होगी यदि मैं कहरा हूँ LHL और RHL बरावर आ गई लेकिन ये f a के बरावर नहीं बैटे या किसी का LHL मेंसे किसी एक का माल infinity आ गया और RHL और आपका f a ये आपस में बरावर आ गए तो अलग-अलग समय पर अलग-अलग condition आती है या माल लीजिए LHL कुछ और आया, RHL कुछ और आया, f a कुछ और आया, तीनों value येदि different आई है तो तो सब की अलग-अलग condition है और अलग-अलग वो discontinuity होती है तो सबसे पहले, kinds of discontinuity, discontinuity यहां पर आप पांच प्रकार की पढ़ोगे तो उसमें हम सबसे पहले ले रहे हैं हम reviewable discontinuity या reviewable discontinuous function क्या होता है उसको सीखेंगे ठीक है, चलिए तो यहां तक आपको समझ में आ गया कि discontinuity के किस तरीके से हम बात करेंगे तो उसके लिए देखिएगा, मैं आपको मोटा मोटी पहले सिखाऊँगा, कि हाँ सबसे पहले discontinuity पढ़ने से पहले एक चीज़ समझो, adjust का मतलब क्या होता है, यदि मैं कह रहा हूँ यह fa, यह मैं कह रहा हूँ limit, x tends to a, और यह क्या कर रहा है, adjust कर रहा है, adjust का मतलब क्या होता है, यह समझ लीजिए, कि यह जो value आप निकालोगे, यह एक finite, एक finite value आएगी, चाहे 0 हो सकता है, minus का एक हो सकता है, plus का एक हो सकता है, कोई भी indeterminate form नहीं बनेगी, जैसे कि infinite वड़ते infinite, ठीक है, इस तरीके की value आपकी, 1 की पावज, infinite या infinite into 0, इस तरीके की कोई condition नहीं बनेगी, बास समझ रहा हूँ, यानि कि एक finite value आएगी, तब हम इसको बोलेंगी, यह exits करती है, ठ समझ जाएंगे, रिम्वेबर डिसक अंडिमिटी क्या होती है, यदि, यदि, यदि आपका LHL और RHL, यदि LHL और RHL आपस में बराबर आ जाएं, लेकिन function की value, किसी particular point पर, जैसे कि मैं माल ले रहा हूँ, कि हम किसी भी function है, यह मेरे पास, इस function की limit, मैं x 102 पर निकाल ला x 102 पर RHL, ये दोनों बराबर आ रही हैं, लेकिन ये वाली function में, जा जापर मैं x की जगे पर दो रख रहा हूँ, ये value बराबर ना आएं, तो ऐसे ही यदि मैं x 102 A पर में चेक करूं किसी function को, तो x 102 A पर LHL, x 102 A पर RHL, ये दोनों value आपस में बराबर आएं, परंतु function function की value A पर बराबर ना आए, तब हम उसको बोलेंगे कि वो removable discontinuity है, अभी एक example लेकर भी आपको सिखाँ, पहले definition समझो, ये function f is said to have a removable discontinuity, मतलब कि कोई function है, f is said to have, वो कहलाएगा कि have a removable discontinuity, क्यों है, removable discontinuity रखता है, at a point A, किसी point A पर, if यदि limit ये देखिएगा, आगई यहाँ पर important चीज़ ये है, कि limit x tends to A, f exists, exits करे, and but, but is not equal to f a, मतलब वो f a के बरावर ना हो, मतलब ये देखिएगा, कि भाईया, x tends to A, limit x tends to A, fx, a negative, बरावर, limit x tends to A, positive fx, not is equal to f a, ये चीज़, कि भाईया, lhl, lhl और rhl तो बरावर है, परन्तु ये function की value उस बिंदू पर, यानि कि a पर निकाल रहे हैं, तो a पर उस function की value आपस में बरावर ना आई, तब हम इस condition को बोलेगे कि ये removable discontinuity है, ओके, चलिए, एक example लेकर समझते हैं, इसका removable discontinuity का एक example हमारे पास में हैगा, ठीक है, उसको समझते हैं, उसके बाद में आपका ये सारी चीज़ें clear हो जाएंगी, ठीक है, चलिएगा, ये मेरे पास में एक example है, उसको समझते हैं, यहाँ पर देखिए पर, एक example के तोर पर मैंने एक function ले लिया है, इस तरह से लिया है, कि आपका यहाँ पर है x, if x less than is greater than or equal to 0 and less than or equal to 1y2, 0 if x is equal to 1y2, ठीक है, और x minus 1y2, sorry 1 minus x, 1 minus x, if x is greater than 1y2 and less than or equal to 1, यदि ये वाला function तब लिया जाएगा, जब x का मान 0 से बड़ा, या 0 के बरावर हो, किन्तु 1 बटे 2 से छोटा हो, ये वाला 0 तब लिया जाएगा, जब x का मान exactly 1 बटे 2 के बरावर है, बात समझ में आ गई है आपको अब इसकी हम निकालते हैं इसको एलेचल निकालते हैं हमको क्या करना कुश्चन इस तरीके से देगा कि इसकी को डिसकस करना है चलिए तो अब हमारे पास में क्या है यहापर कि हम देखेंगे लचल और अरचल पहले बराबर आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं तो सबसे पहला काम है हमारा LHL निकालना, LHL कैसे निकलता है, limit x tends to a negative, और a की जगर हम कितने पर निकाल रहे हैं, एक वट्टे दो पर निकाल रहे हैं, तो हम पर निकलने एक वट्टे दो निकाल रहे हैं, इसका मतलब सिर्फ इतना है, negative सिर्फ यह दिखा रहा है कि हम LHL न कौनसा पंसन लेना पड़ेगा, x का मार यदि एक वट्टे दो से कम है, तो x लेना पड़ेगा, directly हम यहां पर x tends to 1y2 और fx की जगह पर, fx की जगह पर हम कौनसा पंसन लेंगे, ये वाल, x लेंगे, क्या लेंगे, x लेंगे, ठीक है, अब जहां जहां पर आपका x है, वहा भाँ पर मैं 1वर्टे 2 लिमित रख दूंगा, x की जगह पर रवी मैं 1वर्टे 2 लिमित रख दूगा, तो lhl का मार एक वट्टे 2 ही आ जाएगा, क्योबकि ये फंसन में सिर्फ x है, और x की जगह पर मैं 1वर्टे 2 रख दूँझा है, अब हम निकालते है, rhhl, rhhl कैसे निक यहां पर लिख देंगे हम fx ठीक है अब इसको तोड़ा सा और आगे हम बढ़ाएंगे तो x tends to 1 वट्टे 2 fx की जगह पर हम कौन सा फंक्सन लेंगे यदि x का मान एक वट्टे 2 से positive का मतलब 1 वट्टे 2 से जादा है एक वट्टे 2 से जादा है तो 1-x दिया जाएगा यहां पर में limit रख दूँगा यहां पर में 1-x में x की जगह पर 1 वट्टे 2 रख दूँगा 1-x, x की जगह पर 1 वट्टे 2 रख दूँगा एक में से 1 वट्टे 2 जाएगा तो 1 वट्टे 2 वचेगा तो यह आपका आरेचेल निकल गया तो आरेचेल बरावर 1 वट्टे 2 आ गया ओके यह चीज़ आ गई आपकी अब हमारे पास क्या वच्चा है function की value क्योंकि हम 1 वट्टे 2 पर limit निकाल रहे थे तो हम यहां पर देखेगा यहां पर अब हम निकालेंगे कि f x की जगह पर यदि में 1 वट्टे 2 रख दूँग तो क्या लिया जाएगा x का मान यदि 1 वट्टे 2 exactly बरावर है तो लेंगे 0 तो यहां पर क्या देखने को मिल रहा है चुकि LHL बरावर RHL LHL का मान भी 1 वट्टे 2 है RHL का मान भी 1 वट्टे 2 है दोनों के मान बरावर आए है और एक finite value है एक फिक्स वैलू रखने पर फंक्सन की वैलू जीरो आई है तो यह वादी वैलू इन दोनों के बरावर नहीं आई है किसलिए इसलिए यह जो फंक्सन है apex is discontinuous फिकें लेकिन वों सा discontinuous रहेगा apex have a removable discontinuity तो apex देख देंगे apex फिस हेर रिमुवेवल डिस इंट धूनिटी खकता ग्रमिले डिस कंट्वी यि रखता है हमने क्या वातह हैoh F- rapid, लेक्षक, इपग्जेड़ार है यृप्जेड़ा, डॉनों राच्छल वैवल तों की वैव्ग वय रखता है तो इसकी value इसके बरावर नहीं आई यह तो fx has removable discontinuity at x is equal to 1y2 जल्दी से कर लिए यह सवाल आपका हो चुका है सवाल आपका हो चुका है यह पूरा मैंने आपको समझा दिया है यहां तक कोई भी समश्या होनी नहीं चाहिए यदि समश्या है तो कमेंट चलिए बताए तो आगे बढ़ते हैं अब थोड़ा जल्दी अल्दी करेंगे यह देखिएगा अब आता है दूसरे नमर का discontinuity of first kind और ordinary discontinuity ordinary discontinuity क्या होती है या discontinuity of first kind आगे पढ़ेंगे हम discontinuity of second kind ठीक है नब first kind यानि पहले परकार की discontinuity यानि first kind कैसी होती है उसको समझते हैं उसके लिए देखिएगा एक function F is set to have a discontinuity of first kind या एक function है F इस set to have वो कहलाएगा कि discontinuity of first kind रखता है या ordinary discontinuity रखता है at a point a a point पर यदी if यानि यदी f a positive 0 इसका मतलब होता है समझ जाना rhl और f a minus negative यानि की lhl बास समझ गए if rhl and lhl both exits दोनों exits करती है मतलब दोनों के पात एक finite value है but are unequal but unequal पुल मिला कर बात यह है कि मैं कहरा हूँ कि lhl की value एक आगई rhl की value minus का एक आगई हाला कि यह दोनों की दोनों value एक finite value है बट दोनों की दोनों value बरावर नहीं है यनि की दोनों की दोनों value unequal है तो ऐसी condition में हम बोलेंगे कि यह आपका discontinuity of first kind है okay clear होगी बात समझ में आ गई चले यह बस कितना करना है आपको इसके लिए मैं एक example बताता हूँ आपको देखिएगा आपको एक example example के तोर पर मैं आपको सिखाता हूँ जैसे की मेरे पास में एक function है कि आफा एकस वन अपॉन वन माइनस एक पावर वन अपॉन एकस यह है ठीक है और इसमें इसमें दे रखता है यह तब है जब एकस नॉट इजिकल तो जीरो पर एकस बरावर है जीरो मतलब यदि एकस का मान इसी जीरो है तो फंगसर लिए जाएगा जीरो बाकी यह है और इस condition में जब आप LHL निकालोगे, ठीक है, इस पर X is equal to 0 पर Add X is equal to 0, ठीक है, X is equal to 0 पर LHL का मान, LHL का मान कितना आएगा? 1 आएगा, ठीक है, RHL का मान जबी निकालोगे, तो इस का मान 0 आएगा, ठीक है, LHL का मान इतना और RHL का मान इतना और function की value 0 पर function की value 0 आ रही है तो यहाँ पर क्या दिखाई देरा है इस चीज़ को तो आप भूल जाओ पहले यही देख लो LHL not is equal to RHL ठीक है यह दोना आपसे बरावर नहीं आ रही है और RHL के बरावर आपका क्या आ रहा है F 0 आ रहा है कोई रिक्त नहीं है तो ऐसी condition में हम बोलेंगी कि यह आपका discontinuity of first kind है बास समझ में LHL और RHL आपस में परावर नहीं है ठीक है कि लिए रहोगी बात अभी आपका हैंगे साहर इसको solve करके देखाओ अभी इसको solve करेंगे पहले इसके पांचों के अचों कंटिनिटी को सी किलो पहले है ठीक है फिर आगे बगते हैंगे तो देखिए अब आजाते हैं अपने discontinuity of second kind इसको मिटा देते हैं यह से ordinary को अब हम करेंगे यह फश्क काइंट था यह है आपका second time इतना समझ लीजिए ए फंक्सन F is said to have a discontinuity of second kind at a.a. यानि कि कोई function है वो कहलाएगा कि वो second kind discontinuity रखता है if none of limit f a plus and f a minus यानि कि none of limit rhl and lhl exists मतलब यह ना तो lhl का मान कोई finite आना चाहिए ठीक है यह finite नहीं आना चाहिए यह नहीं आरेचल का मान आइनाइट आना चाहिए तो ऐसी जो लिमेट है वह आपकी discontinuity of second kind क्यालाती है जैसे मेरे पास एक सवाल है fx वरावर sign 1 upon x if x not is equal to 0 1 if x is equal to 0 इसमें जो एलेचन निकालोगे तो एक औसी लेट भी value आएगी एक औसी औसी लेटरी एक औसी लेटरी value आएगी आप यह समझ लेजेगा जब sign theta जो होता है वो 1 से मायनस से 1 के बीच औसी लेट करता है उतनी value आएगी ऐसे नहीं आरेचल की वैलू भी उतनी ही आएगी तो मतलब यह है कि कोई भी एक फिक्स वैलू नहीं आएगी आरेचल की वैलू एक not a fixed value not a finite value ऐसे समझ भीजेगा ऐसे ही रहल की भी एक oscillator है नि-1 से पिलस 1 के बीच कोई भी value हो सकती है तो इसका मतलब LHL एक finite नहीं है नहीं रहल finite है सिकामवा सारे सवाल फिलाल आप इतना समझ भीजेगा कि इसकी value finite नहीं होगी जब RHL और LHL finite नहीं होंगे तो मतलब वो adjects नहीं करेंगे जब यह adjects नहीं करेंगे तो यह discontinuity है यह आपकी second kind कहलाईगी फिर आती है आपकी दो और रह गई है mixed continuity और आपका infinite discontinuity दोनों को समझाता हम पहले हां तक कर लिजे चलिए तो अब आगे की discontinuity को समझते हैं एक है mixed discontinuity और infinite discontinuity तो पहले mix को समझते हैं कि mixed नाम से पता चल रहा है कि यदि LHL और RHL हैं उनमें से एक limit आपकी adjects करती है और एक limit आपकी adjects नहीं करती है तो उसको हम बोलेंगे mixed discontinuity यानि कि एक function is said to have a mixed discontinuity if one of the limits fa plus zero ya fa minus zero मतलब one of the limits RHL और LHL exits while the other does not exits मतलब ये यदि आपका LHL आपकी exits करती है LHL आपकी exits करती है तो आपका RHL not exits आनि चाहिए ठीक है exits नहीं आनी चाहिए तब इस condition में आपकी mixed discontinuity होगी या माल लीजिए RHL आपकी exits करती है और LHL exits नहीं करती है तब भी आपकी mixed discontinuity होगी मतलब दौनों लिम्टों में से कोई एक limit exits करे और एक limit exits ना करे एक limit ना करे एक लिमिट का मान finite value में आए और एक finite value ना आए ठीक है एक fix value ना आए आए आगे ये LHL या RHL या LHL और RHL दौनों में से किसी का भी महान infinite आजाए या minus infinite आजाए तो हम बोलेंगे कि ये आपकी infinite discontinuity है मतलब दौनों इंफाइनाइट आजाए तब भी infinite discontinuity एक infinite आजाए दूसरी को और value आजाए तब भी आपकी infinite discontinuity ठीक है अब आपके सवाल लेकर मैं अगली वीडियो में बता हम आज की वीडियो को यह पर समाप्त करते हैं वीडियो को लाइक करके सेर कीजेगा चैनल को सस्क्राइब चैनल